नमस्कार मैं हूँ नीलू तो जैसी के आशंका जताई जा रही थी कि इसरेल कब आखेर इरान पर हमला करेगा क्योंकि 25 दिन पहले इरान ने जिस तरह से अपनी मिसाइले दागी थी और इसरेल पर कई मिसाइले गिरी थी उसके बास यही का जा रहा था क्या किर वो दिन कब आएगा जब इसरेल इसको लेकर पलटवार करेगा तो कल अगर इसरेल के टाइम के अनुसार यानि समय के अनुसार बात की जाए तो रात के ठाई बजे के आसपास हमला जबर्दस तरीके से इरान पर किया गया है कितना नुकसान इसमे एरान को हुआ है, किस तरीके से, किन-किन ठिकानों को उसने निशाना बनाया बाक्चुत करने के लिए मैंक मेरे साथ चुड़ गाई है मैंक जिस तरह से कहा ये जा रहा था, बार-बार की जिस तरह से एरान ने हमला किया इसरेल जबाव नहीं दे रहा है, अब तक उसने चुपी साथ रखी है, बहुत सारी चीजे बात आ रहे थी, लेकिन आप जिस बड़े हमले की लगातार हम बात कर रहे थे, कि वो हमला कभी भी इसरेल कर सकता है अपनी तरफ से एरान के उपर, वो हमला हो गया, कहां कहां किस त है मीडिया में, सोशल मीडिया में, जिसकी चर्चा है इंटरनाशनल मीडिया में, उसके मुताबिक इरान के 20 ठिकानों पर यह हमले हुए है, और यह हमले जो है, वो मिलिटरी बेसेस है, वहां पर हमले हुए है, इलम इलाका है, इरान का, खुजिस्तान इलाका है, और तेहर उसी को ही निशाना बनाया गया है, रिहाईशी इलाकों पर कोई अटैक नहीं हुआ है, ऐसा अभी फिलाल जो खबरे आ रही है, इरान की तरफ से इस हमले की पुष्टी कर दी गई है, लेकिन एक गौर करने वाली बात यह है कि इरान का कहना ऐसा है कि इस हमले में कोई खास न आटैक हुआ था, लेकिन इरान ने ये भी कहा है कि इन हमलों से कोई खास नुकसान नहीं हुआ, मतलब आप देखिए कि जो इरान ने हमला किया था जिस तरह का इस तरह सिर्म के उपर था यह अभी फोरी तौर पर ये उस तरह का नहीं लग रहा है, ऐसा इरान की तरफ से आ अब देखिए इसमें जो है नीलू हमने अपने कल के वीडियो में ही ये बात बताई थी कि अब अमेरिका के चुनाओ का इंतजार नहीं करेंगे नेतन याहूँ और पहले ही अटैक होगा अब दो बात से जो चर्चा कर रहे थे कि कभी भी कोई बड़ा हमला हो सकता है वो तह था वो जिस तरह के बयान नेतन यहूँ और गलेंट दे रहे थे उससे तह था कि हमला होगा और वो हमला हुआ और देखिए एक बात और इस हमले में इसरेल ने F-35 जेट्स का इस्तमाल किय है, F-16 जेट्स का इस्तमाल किया है, F-15 का इस्तमाल किया है जो हमने कल एक्जेक बताया था और यह बिल्कुल उसी तरह से उसी फॉर्मेशन में यह अटैक हुए है इयर स्पेस करीब 800 किलो मेटर ट्रेवल किया है इन्होंने कहा जा रहा है कि सीरिया की एर स्पेस का भी इस्तेमाल किया गया है तो यह भी काइफिसारी चरचा हैं कि यह हमला exactly किस इलाके से होते हुए किया गया सीरिया के उपर से ही जेट्स ने इसा पताया जा रहा है और साथ में जो है आवाक्स सिस्टम जो था वो भी था तो यह हमला इरान के उपर हुआ अब देखिए इसमें जो सबसे इंपोर्टेंट बात समझ में निकल के बहार आ रही है कि अभी जो लगता है उसके मुताबिक यह हमला बहुत बड़ा हमला नहीं माना जा सकता यह स्ट्राइक है इसमें कोई दोर आए नहीं है अभी हाला कि इनिशियल लेवल पर इक खबरे हैं अभी दीरे से पता चलेगा कि इरान में इसका कितना नुकसान हुआ है लेकिन यह हमला नुक्लियर साइट पर नहीं है यह हमला किसी भी और रिफाइनरी पर Xannelicy को निशाना बनाया, ना Whenever नुखीं के नुक्लार साइटŠ को उन्होंने क्लियर कर दिया आपनीक तरफ से अ मेरिका की बात यहां पर रकली लेगा। ये बड़ी बात है देखिए इरान की तरफ से इरान के जो military commanders बड़े हैं उनकी तरफ से जो sources से बयान आ रहा है इरान ने ये कहा है कि इस हमले का जवाब दिया जाएगा और करारा जवाब दिया जाएगा अब देखने की बात ये है देखिए इसको लेके अलग-अलग दो-ती चाहरा है और शायद rules भी नहीं चाहरा है कि कोई बड़ा war छिड़ जाए यहाँ पर अगर इरान हमला करता है इसराइल के उपर और बड़े लेवल का कोई attack होता है तब तो समझे कि ये एक महायुद्ध का रूप तुरंत ले लेगा तो अभी इरान का इस पे retaliation क्या होगा इरान कैसे जवाब देगा ये इसकी नजर पूरी दुनिया पे बनी हुई है और ये शायद आज रात तक ये बात तस्वीर सामने आए कि देखिए इरान ने अपनी तरफ से पूरी तयारी कर रखी जैसा हमने पहले भी बताया था और ये इस बात है निकल के सामने आये थी क इरान की एक हजार से ज़्यादा बैलिस्टिक मिजाइल्स वो लांच पैट्स पे रिडी हैं बिल्कुल और मैंक यहाँ पर एक सवाल ये कि जिस तरह से आईडियाफ ने आज अपने बयान दिये उसने हमला किया उसके बाद उसने बयान भी यही दिया कि देखें लगातार इरान की तरफ से उनकी प्रॉक्सिस की तरफ से यानि चौतरफा हम पर हमला किया जा रहा था और ऑक्टूबर से जो हमला शुरू हुआ था रुपने का नाम नहीं ले रहा था इसी वज़़े से हमने ये कारवाई की है तो क्या ये एक तरह से बताने की कोशिश की है कि करता रहेगा तो उसे भी नहीं बक्षा जाएगा आईडियाफ में इस तरह की बादिशार इस तरह की आप असल में ये आईडियाफ की जो प्रवक्ता है डेनियल हगारी आप उनके बयान का जिक्र कर रहे हैं उन्होंने दो बाते कहीं एक पहली बात तो आपने बताई दिय है कि जो है वो हमने हमला किया है और जो हमले हो रहे थे इरान का हमने उसका जवाब दिया है आईडियाफ की तरफ से ये भी कहा गया है कि इरान के सैन ठिकानों, एर डिफेंस साइट, बेलेस्टिक मिजाल ठिकानों पर ये हमले किये गए हैं एक अक्टूबर और 14 अपरेल क इसराइल पर हमले के लिए इन ही जगों का इस्तमाल किया गया था ये इसरेल कह रहा है कि इन ही जगों का इस्तमाल किया गया था इसलिए हमने इसको टार्गेट किया है तो अब देखिए कुल मिला के बात ये है कि अब ऐसा बताया जा रहा है अभी अभी कि एंटनी बिंकन अमेरिका इसमें पूरे में अब यह देखने वाली बात है कि अमेरिका रूस का क्या पक्ष रहता है अभी जो बात सामने आया है कि एंटिनी ब्लिंकन ने फोन किया है और बात की ठीक हमले से कुछ देर पहले अमेरिका को बताया गया कि हमला होने वाले इस बात से नाराज वी कि अमेरियका को जानकारी नहीं दी गई लेकिन निलू एक बात को तैय है, लेकिन बहुत आंतिम वक्त है, हो सकता है कि इस तरह की बात हो, लेकिन एक बात तैय है, कि ये इरान पे जो हमला हुआ, ये हमला एक कंट्रोल अटैक था, मतलब आप देखिए, ऐसा नहीं लगता कि इरान ने जो हमले किये थे, एक साथ 200 मिजाइल फायर कर दी थे, वो बड़ा हमला था, इसमें कोई दो राए नहीं है, और वो जो हमले कितने फेल हुए और कितने नहीं हुए, वो दरश्च बता रहे हैं, वो मिजाइल गिरने के पूरे जो है, वो चीजे सामने थी, और कित चलेगा, धीरे से इरान की तरफ से बताया जाएगा कि इसमें क्या कोई casualty हुई भी है, या नहीं हुई है, या क्या हुआ है, और बड़ा सवाल यह है कि आखिर इसरेल को इस हमले से इसरेल ने हासिल क्या किया है, देखिए बड़ी चीज यह है, कि क्या नेतन याहु क्यों उपर एक pressure बना हुआ था, एक prestige इशू बना था, कभी इरान ने हमला किया, तो हमको भी जवाब देना है, क्या सिर्फ इसलिए यह हमला कर दिया गया, या फिर यह जो बताया जा रहा है कि ठेकानों पर हमले हुए है, तो क्या यह वाकिए नहां नुकसान हुआ है, यह तबा इरान ने भी अच्छी घासी तैयारी कर रखी है, तो आने वाले अगले 24 घंटे इस पूरे हमले पे रूस का क्या रुख है, अमेरिका का क्या रुख है, और इरान खमेनी अब क्या चाहते हैं, अगर यह बड़ा नुकसान हो रहा है इस इरान को यहां पे, तो आप यह तैम हमने भी इस पर लगातार हम रिसर्च करते हैं, बाच्छित करते हैं, एक्सपोर्ट से बाच्छित करते हैं और उसके बाद ही हम इस निर्डर पे पहुंचते हैं कि मिडल इस्ट में क्या हो रहा है, लेकिन आप इसराइल करते हैं